नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में पिछले दिनों नगर निकाय चुनाव को लेकर पटना हाई कोर्ट के तरफ से आरक्षण की प्रक्रिया पर सवाल खड़ा करते हुए नगर निकाय के चुनाव पर रोक लगाने का आदेश जारी किया गया और उसके बाद पूरे बिहार भर में आरक्षण को लेकर राजनीति काफी ज्यादा तेज हो गई है। तमाम राजनीतिक दलों द्वारा एक दूसरे पर आरोप लगाया जा रहा है, लेकिन इसी बीच वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो mukesh sahani ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने पूरे बिहार भर में आंदोलन करने का ऐलान किया है। अति पिछड़ों के हक में आरक्षण के लिए वो 14 नवंबर से पूरे बिहार में आंदोलन का शंखनाद करने जा रहे हैं। देखिए, इसके संबंध में उन्होंने एक खुला पत्र तमाम अति पिछड़ा समाज के लिए लिखा है। इसमें साफ तौर पर वो लिखते हैं कि अति पिछड़ा आरक्षण की हुई हकमारी, सब मिलजुल कर लड़ेंगे भाई। 14 नवंबर 2022 से पूरे बिहार भर में प्रखंड स्तर पर अति पिछड़ा आरक्षण को लेकर वीआईपी पार्टी आंदोलन हेतु शंखनाद करेगी। और इसमें वो जो कोट कर रहे हैं वो अति पिछड़ा समाज के, के नाम कर रहे हैं और वो लिखते हैं कि मेरे प्रिय अति पिछड़े भाइयों एवं बहनों, 4 अक्टूबर 2022 को पटना उच्च न्यायालय में एक फैसला सुनाया गया जो आरक्षण पर एक परंपरागत फैसला है, जो अति पिछड़ा वर्ग को दी जा रही संपूर्ण आरक्षण पूर्व, वर्तमान, भविष्य, नगर निकाय एवं पंचायत चुनाव पर चिन्ह लगाता है। मुंगेरी लाल आयोग 1976 ने कहा है कि न्यायालय द्वारा आरक्षण के सवाल को हर बार उलझाने की कोशिश की जाती रही है। बिहार में 1951 में ही चौरानवे अति पिछड़ा जातियों को अनुसूची एक में शामिल किया गया, जो जननायक कर्पूरी ठाकुर के समय 108 थी और वर्तमान में 127 जातियां हैं, जिनकी जनसंख्या में भागीदारी लगभग 33% है। वो कहते हैं कि इस बार कोर्ट द्वारा नई संकल्पना, ट्रिपल टेस्ट और राजनीतिक पिछड़ापन विकसित की गई है, जो प्रतिक्रियावादी विचार है। न्यायिक पिछड़ापन पर भी देश भर में बहस होनी चाहिए। यह सर्वविदित है कि जनसंघ यानी भाजपा शुरुआत से ही आरक्षण के खिलाफ रहा है और जब से केंद्र में भाजपा की सरकार आई है, पिछड़ी जातियों एवं अनुसूचित जातियों के आरक्षण पर लगातार हमले हो रहे हैं। जनसंघ यानी भाजपा ने अत्यंत पिछड़ी जाति के मुख्यमंत्री जननायक कर्पूरी ठाकुर को मुख्यमंत्री के पद से हटाया एवं उनकी आरक्षण नीति का विरोध किया था। सुप्रीम कोर्ट ने मार्च 2021 के निर्णय में महाराष्ट्र के कुछ चिन्हित जिलों में नगर निकाय एवं पंचायत चुनाव के संदर्भ में ट्रिपल टेस्ट का सवाल उठाया था, ना कि पूरे देश के संदर्भ में। इस निर्णय के बाद गुजरात, महाराष्ट्र एवं अन्य राज्यों में चुनाव संपन्न हुए। वहां पर कोर्ट द्वारा रोक नहीं लगाया गया क्योंकि वहां भाजपा की सरकार थी। महान समाजवादी एवं लोकनायक जयप्रकाश नारायण के अनुयायी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा अत्यंत पिछड़ी जातियों को नगर निकाय चुनाव में आरक्षण देते हुए 2007 से लगातार चार बार पंचायत चुनाव और तीन बार नगर निकाय चुनाव हुए, लेकिन कभी किसी प्रकार का रोक नहीं लगा। जैसे ही जदयू भाजपा से अलग हुई, वर्तमान सरकार को असहज करने, पिछड़ी जातियों के बीच फूट डालने के लिए आरएसएस बीजेपी ने साजिश रचकर अति पिछड़ा आरक्षण पर हमला कराया है। तेरह पॉइंट रोस्टर हो या प्रोन्नति आरक्षण पर सवाल हो, हमेशा भाजपा द्वारा पिछड़े वर्ग के लोगों को परेशान किया गया है। अगर 2024 के पहले बिहार में अति पिछड़ा का आरक्षण पूर्व के जैसे लागू नहीं हुआ तो 2024 और 2025 में एक भी वोट अति पिछड़ा द्वारा बीजेपी को नहीं दिया जाएगा। राज्य में अति पिछड़ी जातियों के बीच भ्रम फैलाया जा रहा है। विचारणीय है, हम पचासी प्रतिशत पिछड़े दलित, आदिवासी और मुस्लिम भाई एक हैं। देश में ईडब्ल्यूएस आरक्षण के अंतर्गत उच्च जातियों के लिए 10 प्रतिशत सीटें नौकरियों में आरक्षित की गई, जिसकी आर्थिक ऊपरी सीमा आय आठ लाख रुपए एवं पाँच एकड़ जमीन रखी गई है। किसी भी प्रकार का संज्ञान एडवर्स निर्णय हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट द्वारा नहीं किया गया, ना तो किसी प्रकार के टेस्ट की बात की गई। सनद रहे 25 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को तत्कालीन भारत सरकार द्वारा आर्थिक आधार पर 10 प्रतिशत आरक्षण आर्थिक रूप से सभी पिछड़े लोगों के लिए व्यवस्था की गई थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट द्वारा तत्काल खत्म कर दिया गया। आर्थिक आधार पर आरक्षण सभी वर्गों को मिलना चाहिए। बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी धन्यवाद के पात्र हैं कि उन्होंने हाईकोर्ट के फैसले के बाद बिहार में नगर निकाय के सभी सीटों के चुनाव पर रोक लगाकर अति पिछड़ा वर्ग को पुनः संरक्षण देने का काम किया है। मुझे पूर्ण भरोसा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी एवं संविधान के अनुच्छेद 243 टी के रहते बिहार में सामाजिक न्याय की हकमारी बीजेपी एवं आरएसएस नहीं कर पाएगी। आरक्षण को नौवीं अनुसूची में डाल देना चाहिए। आरक्षण कोई भीख नहीं है, यह संविधान के गर्भ से निकला है। पिछले तीन हजार वर्षों से भारत में उच्च जातियों को 90 प्रतिशत तक अघोषित आरक्षण प्राप्त था। बिहार सरकार करिया मुंडा कमेटी 2001 न्यायपालिका में आरक्षण के अनुसार संतानवे प्रतिशत जज हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में उच्च जाति के हैं। केंद्र सरकार को मंत्रालय विभागवार कोटिवार आंकड़ा जातिगत जनगणना के साथ जारी करना चाहिए ताकि सुप्रीम कोर्ट के ट्रिपल टेस्ट का अनुपालन पूरे देश में आसानी से हो सके। और बीजेपी आरएसएस को जब जब सत्ता का डर सताता है तब तब मंडल के विरोध में कमंडल को आगे करता है। आपका अपना अति पिछड़ा का बेटा सन्नाफ मल्ला mukesh sahani. तो बिहार में आरक्षण को लेकर राजनीति काफी तेज हो गई है। पिछले दिन जब पटना हाई कोर्ट ने नगर निकाय चुनाव में अति पिछड़े जातियों के उम्मीदवारों के आरक्षण की प्रक्रिया पर सवाल खड़े करते हुए ये आदेश दिया कि या तो सीटों को सामान्य कीजिए या फिर सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो ट्रिपल टेस्ट की बात की कही गई है वो प्रक्रिया अपनाइए और तब तक चुनाव नहीं कराए जाएंगे। उसके बाद तमाम जो बिहार के राजनीतिक दल हों, चाहे पक्ष के हों विपक्ष के हों, सभी ने एक दूसरे पर खूब आरोप लगाया। और इसी बीच अब सन ऑफ मल्लाह mukesh sahani ने आंदोलन का ऐलान कर दिया है। 14 नवंबर से पूरे बिहार भर में प्रखंड स्तर पर उनकी पार्टी आंदोलन करने जा रही है और एक बार फिर बिहार की राजनीति आरक्षण के नाम पर गरमाने जा रही है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।